Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twinflame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, यदि आप इस संदेश से जुड़ पा रहे हैं तो आप एक चोजन वन हैं। आप एक twinflames, स्टार सीड या लाइट वर्कर हो सकते हैं। आप ब्लेस्ड हैं, आपका जीवन धन्य है और आप एक महान पर्पस के लिए आए हैं। आप अपनी चेतना में जितना आगे बढ़ते जाते हैं, डिवाइन से कनेक्ट होते जाते हैं और डिवाइन आपको उतनी ही डीप बातें बताते जाते हैं, जिसके द्वारा आपकी जर्नी सरल हो जाती है। मैं आज आपको उन बातों को बताऊंगी जिसके द्वारा आप ये समझ पाएंगे कि आपके बहुत से ऐसे प्रश्न जिनका जवाब आपको नहीं मिल पा रहा था, आज आपको मिलेगा और इसके द्वारा आप अपनी इस जर्नी में आगे बढ़ पाएंगे। तो वो बातें जो ब्रह्मांड से जुड़ी हुई है, जो आपके Twinflame journey से जुड़ी हुई है और आपके ट्विन के साथ रीयूनियन से जुड़ी हुई है, तो इस वीडियो को ध्यान से सुनिए, पूरा सुनिए, ताकि आपको एक-एक बात समझ में आ सके कि अगर आप कुछ ऐसी समस्याओं से होकर गुजर रहे हैं जिसका रास्ता आपको नहीं मिल पा रहा है, तो आपको आज वो रास्ता मिलेगा, आपके प्रश्नों का जवाब भी आपको मिलेगा। तो इसके लिए आज हम देखते हैं धर्मशास्त्र से जो लिया गया है होली बाइबल के नए नियम मत्ती अध्याय तेरह के पैंतीस पद में लिखा है, मैं उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त रही है प्रकट करूंगा। यहाँ पर परमेश्वर का वचन क्या कहता है? मैं उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त है, छिपी हुई है, अंधकार में है, जिसे कोई नहीं जानता, उसे प्रकट करूंगा। परमेश्वर वो परम सत्ता आपको कुछ ऐसी बातें बताना चाहता है जिसके द्वारा आपके जीवन में अगर कोई समस्याएं हैं उसका हल हो सके, उसका समाधान मिल सके। क्योंकि जब आप इस जर्नी में खुद पर काम करते हैं, हायर डायमेंशन में रेस करते हैं, तो आपको ब्रह्मांड की बहुत सी डीप बातें पता चलती जाती है और डिवाइन आपको सपोर्ट करते हैं, बेनिफिट देते हैं कि आप अपनी इस जर्नी को जल्द से जल्द पूरा करें। अगर आपके जीवन में कुछ समस्याएं हैं तो उसका समाधान भी वो खुद ब खुद आपको दिखाएंगे। तो उन्हीं बातों को वो कहते हैं कि मैं उन गुप्त बातों को बताऊंगा। तो वो गुप्त बातें कौन सी है, आज इसी विषय पर हम बात करेंगे। आप जब इस Twinflame journey में आते हैं तो आपको पता चलता है कि आपको कुछ ऐसे inner work करने पड़ेंगे जिसके कारण आप इस जर्नी को पूरा कर पाएँ। उसमें सेवन चक्र मेडिटेशन, कर्मा क्लिनजिंग, ऑरा प्रोटेक्शन, पितृदोष निवारण, इस प्रकार की तमाम बातें होती है।
कुछ लोगों के जीवन में सुख सुविधाएं सब कुछ होता है, लेकिन उसके बाद भी अपने ट्विन के साथ रीयूनियन नहीं हो पाता। एक हारमोनियस रीयूनियन तक भी पहुंचने के लिए ज़रूरी है कि आपके देव और पितृ दोनों ही प्रसन्न हो। आपके देव यानी कि आपके इष्ट जिस पर आप विश्वास करते हैं, उन्हें प्रसन्न करना ज़रूरी है, और दूसरा आपके पितृगण, उन्हें प्रसन्न करना ज़रूरी है। अगर इन दोनों को आपने प्रसन्न कर लिया तो आपके जीवन में सुख समृद्धि का भंडार होगा। लेकिन कुछ लोग देव को तो प्रसन्न कर लेते हैं, अपने इष्ट को प्रसन्न कर लेते हैं, लेकिन पितृ को प्रसन्न नहीं कर पाते, क्योंकि इस बात को बहुत हल्के में आप लेते हैं कि पितृ दोष के विषय में। अधिकांश twinflames, जिसमें 90% से ज़्यादा लोग पितृ दोष की समस्या से गुजर रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ कुछ पशु पक्षियों को दाना दे दो, खाना खिला दो, इससे पितृदोष ठीक हो जाएगा। लेकिन मैं आपको इसी विषय पर एक बहुत ही डीप बातें बताना चाहती हूँ जो आपकी इस जर्नी से जुड़ा हुआ है। जितने भी मैरिड ट्विन हैं जो अपने अपने स्पाउस से मैरिड लाइफ में हैं और उनके ट्विन भी किसी और के साथ मैरिड लाइफ में हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी सोल हमेशा अपने ट्विन को ढूंढती रहेगी। चाहे आप अपने सोलमेट के साथ रहें, लेकिन उसके बाद भी आपकी सोल अपने ट्विन को ही ढूंढती है, क्योंकि आपका ट्विन ही आपको कंप्लीट करता है। तो यहाँ पर चाहे आप एक मैरिड लाइफ में ही क्यों ना हो, अगर आप खुद पर काम करते हैं, खुद को बैलेंस करते हैं, तो एक ऐसा समय ज़रूर आता है जब आपके ट्विन से आपका एक हारमोनियस यूनियन होता है। लेकिन अगर एक हारमोनियस यूनियन भी नहीं हो पा रहा है, सब कुछ करके देख लिया, तो कहीं ना कहीं आपका पितृबाधा है और ये एक ऐसी रुकावट है जो आपके रीयूनियन को रोकता है। पितृदोष कभी भी आपको रीयूनियन में आने नहीं देगा। अब इसका कारण क्या है? आपकी जड़, वो रूट जो वुंडेड है, और इसे एंसेस्टर कर्स कहते हैं।
आपको मालूम है कि आपका पूरा घराना, आपके माता, आपके पिता, अब आपकी माता के माता और पिता और आपके पिता के माता और पिता, ये एक पीढ़ी है। फिर आपके माता के माता के माता और पिता, इस प्रकार से एक पूरा जनरेशन, एक पूरी पीढ़ी जो चल रही है, पता नहीं कितने जन्मों से, और उसमें कितने लोगों को मोक्ष मिला, कितने लोगों को नहीं मिला, कितने लोग लो वाइब्रेशन में गए, कितने लोगों की असामयिक मृत्यु हुई, कितने लोग अशांत हैं, आप नहीं जानते, क्योंकि उतने पुराने पूर्वज को आप नहीं जानते कि उनके साथ क्या हुआ था। तो वो पीढ़ी जो वुंडेड है और वहाँ से अगर कोई कर्स चला आ रहा है तो आज आप अपने जगह में सफ़र करेंगे। पितृदोष जिसमें जो भी आपके पूर्वजों का भाग है, चाहे उनके जीवन में कोई आशीर्वाद था या श्राप था, कोई ब्लेसिंग थी या कोई कर्ज था, उसे आप कैरी करते हैं, क्योंकि उनका डीएनए, उनका ब्लड आप में है और आपके बाद आने वाली पीढ़ी वो उसमें जाएगा अगर आपने उसे इस बर्थ में हील नहीं किया। तो आप ये जानिए कि अगर जो ट्विन अपने अपने पार्टनर से एक मैरिड लाइफ में है, दोनों की शादी कहीं और हो चुकी है, लेकिन आपकी सोल अपने ट्विन से रीयूनियन चाहती है और वो रीयूनियन नहीं हो पा रहा है क्योंकि बीच में कार्मिक है, थर्ड पार्टी है। ये थर्ड पार्टी आया कहाँ से है? क्योंकि ये आपके डीएनए में था, इसे आप अपनी विरासत में लेकर आए हैं। यानी कि आपके अगर पूर्वज, अगर उनको देखा जाए, चाहे आपकी माता के तरफ के या आपके पिता के तरफ के, आपके नाना परनाना, दादा परदादा या उससे भी पीछे, अगर किसी के जीवन में थर्ड पार्टी थी, अगर किसी की दो शादियां हुई थी, दो घर थे और उनके अलग-अलग बच्चे थे, तो इस प्रकार की बातें आपकी लाइफ में आएंगी, तो उसे आप कैरी कर रहे हैं। अगर आपकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है यानी कि आपके डीएम की शादी कहीं और हो गई, उनका परिवार है, उनके बच्चे हैं और वो उनका एक कार्मिक अकाउंट है, लेकिन उसकी वजह से आपका रीयूनियन नहीं हो पा रहा है। तो ये थर्ड पार्टी कहाँ से आई है? ये आपको विरासत में मिली है, इस बात को समझिए। तो जब तक आप उसे हील नहीं करेंगे इस बर्थ में, तब तक वो क्लियर नहीं होगा, वो हील नहीं होगा और यही कार्मिक सिचुएशन नेक्स्ट बर्थ में जाएगा और एक बार फिर आप सफ़र करेंगे। तो इस Twinflame journey में अलग-अलग सिचुएशन होती है कि अगर आप सिंगल हैं, आपके डीएम भाग गए, थर्ड पार्टी में चले गए, वहाँ उनको ट्रिगर मिला, वो अवेकनिंग में आ गए, फिर वापस आपसे रीयूनियन में आ गए और एक बार फिर से आपका मिलना हुआ, आपको एक हारमोनियस यूनियन मिला है, या सिचुएशन ऐसी बदली कि आप लोगों की शादी भी हो गई क्योंकि आपने सोल कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखवाया था। तो ये एक सिचुएशन है। लेकिन दूसरी सिचुएशन ये होती है जब आप में से दोनों की या किसी एक की शादी हो जाती है, उसका परिवार, उसके बच्चे हो जाते हैं और बच्चे होने के बाद एक बहुत बड़ा जाल डीएम को रोकता है, क्योंकि यहाँ पर डीएम बहुत ज़्यादा मजबूर हो जाते हैं और इसी वजह से वो थर्ड पार्टी में बने रहते हैं, उनको छोड़ नहीं पाते और इसकी वजह से डीएफ के साथ उनका रीयूनियन रुक जाता है। कभी-कभी हारमोनियस यूनियन हो सकता है, लेकिन एक ऐसी स्थिति होती है जब ना तो हारमोनियस यूनियन हो पाता है और ना ही परमानेंटली। तो यहाँ पर आपने बहुत लोगों ने अगर पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाया हो तो आप ये बताते हैं कि हमने आज के समय के अपने कार्मिक लोगों को अपने पास्ट लाइफ में देखा और वही हैं जो हमें रीयूनियन में रोक रहे थे। तो ये कार्मिक कौन है, ये थर्ड पार्टी कौन है जो पास्ट लाइफ से आए हैं, यानी कि हर बर्थ में वो आ रहे हैं, आपके रीयूनियन को रोक रहे हैं। तो आपको उसे हील करना पड़ेगा इस लाइफ में, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप मुक्त नहीं हो पाएंगे। अधिकांश twinflames में जो पितृदोष पाया जाता है उसके तहत मानसिक अशांति, आर्थिक समस्या, काम में रुकावटें, घर में क्लेश, झगड़े, शांति नहीं होती, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, लंबे समय से किसी बुजुर्ग या बच्चे की तबीयत खराब है, अगर आपके काम में बहुत रुकावटें आ रही है, काम बन नहीं रहा है, पैसे की तंगी रहती है और विशेषकर आपका एक हारमोनियस यूनियन भी अपने ट्विन से नहीं हो पा रहा है, तो ये एक पितृदोष है। कुछ स्थितियाँ ऐसी होती है कि कुछ लोगों के पास अपार धन संपत्ति होती है, लेकिन उसके बाद भी कोई न कोई ऐसी समस्या उनके जीवन में होती है जिसकी वजह से वो सफ़र करते हैं, उस सुख को प्राप्त नहीं कर पाते। ये भी पितृदोष है। पितृदोष या पितृबाधा नॉर्मल जर्नी के लोगों में भी होती है, जिनमें से कुछ लोगों को ये पता चलता है और कुछ लोगों को नहीं। पर यहाँ पर बात यह है कि इसे हील करना ही पड़ेगा। अगर आप इस Twinflame journey में हैं तो आपको इसे हील करना पड़ेगा, क्योंकि वो विरासत जो आप लेकर आए हैं अपने पितरों से, अगर वो वुंडेड है तो आपको इसी बर्थ में उसे हील करना पड़ेगा। अधिकांश twinflames जो विशेषकर मैरिड लाइफ में हैं अपने अपने स्पाउस के साथ, लेकिन अपने ट्विन के साथ एक हारमोनियस यूनियन भी नहीं हो पा रहा है और इसी वजह से वो दुखी हैं। ये एक बंधन है। तो ज़रूरी है कि आप इसी बर्थ में उसे हील करें, क्योंकि अगर आपने उसे हील कर लिया तो आप एक तीर से तीन शिकार करेंगे, यानी कि तीन स्थितियों को ठीक कर लेंगे। कैसे? तीन स्थितियाँ, यानी कि आपका पास्ट, आपका प्रेजेंट और आपका फ्यूचर, इसे आप हील कर लेंगे अगर आपने एंसेस्टर हीलिंग कर ली। आपका पास्ट लाइफ जो आपके पितरों से जुड़ा हुआ है, उनका डीएनए, उनका ब्लड जो आप में है, आपके पितृदोष निवारण करने की वजह से आपके पितृजन, जिसमें बच्चे, बुजुर्ग, जवान सभी शामिल हैं, वो सभी मुक्त हो जाएंगे, उनको मोक्ष मिल जाएगा। जिस प्रकार वो अपनी जर्नी में स्टक थे और दुखी थे, उस स्थिति से वो बाहर आ जाएंगे, डिवाइन में मर्ज हो जाएंगे, उनको एक शांतिपूर्ण स्थिति मिल जाएगी। और जब ऐसा होगा तो वो आपको आशीर्वाद देकर जाएंगे। याद रखिए कि एक सुखमय जीवन के लिए पितरों का आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है और जब पितृ मुक्त होते हैं तो वो आपको आशीर्वाद देकर जाते हैं, जिसकी वजह से आपके जीवन के बहुत से काम बन जाते हैं। जब आप दूसरों को बंधन से मुक्त करेंगे तभी अपने बंधन से मुक्त हो पाएंगे। तो इस प्रकार आप अपने पास्ट को हील कर लेते हैं। दूसरी ओर आपका प्रेजेंट, इसको कैसे आप हील करते हैं?
जब आप एंसेस्टर हीलिंग करते हैं तो आपके साथ पितरों का आशीर्वाद होता है और जहाँ जहाँ पर आप स्टक थे वहाँ पर रास्ते खुल जाते हैं। अगर आपके पास रोजगार नहीं था, रोजगार मिल जाएगा, मनी की आवक होने लगेगी, काम में प्रमोशन मिलने लगेगा। अगर आपका स्वास्थ्य या आपके घर में किसी का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता था तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो इस प्रकार आप थ्री डी के लाइफ में अबंडेंस ही अबंडेंस प्राप्त कर लेते हैं। फाइव डी में आपको प्रमोशन मिलता है, यानी कि आपको बहुत से स्पिरिचुअल गिफ्ट्स मिलते हैं, आपकी डिवाइन से सोल मर्जिंग हो जाती है और इस प्रकार आपके ट्विन से आपको एक हारमोनियस रीयूनियन मिलता है। इस प्रकार आप अपने प्रेजेंट को हील कर लेते हैं। तीसरी स्थिति वो है जब आप अपने फ्यूचर को हील कर लेते हैं, यानी कि आपके बाल बच्चे जो आज वर्तमान हैं और कल भविष्य बनेंगे। एंसेस्टर हीलिंग करके आप अपने आज के वर्तमान को तो हील कर ही सकते हैं, आप अपने नेक्स्ट बर्थ को भी हील कर सकते हैं और आप अपने बच्चों की उस जनरेशन को जो आज वर्तमान है और कल जो उनका भविष्य होगा उसे आप हील करते हैं। क्योंकि जब आपके सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग होती है तो वो सारी समस्याएं, वो तमाम प्रकार के दुख, दर्द, बीमारियां जो पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रहे थे विरासत में, वो हील हो जाते हैं, वो समस्याएं आगे नहीं जा पाती। तो इसका मतलब कि आपके जो बाल बच्चे हैं, जो नेक्स्ट जनरेशन है, जिनका एक नया जीवन है आगे, वो बहुत ही अच्छा होगा, मंगलमय होगा, वो स्वस्थ रहेंगे, उनके जीवन में ज़्यादा संघर्ष नहीं रहेंगे, वो सफ़र नहीं करेंगे, उनके जीवन में अबंडेंस होगा, प्रोग्रेस होगा। तो इस प्रकार आप एंसेस्टर हीलिंग करके अपने पास्ट, अपने प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों को हील कर लेते हैं। तो अगर आपको ये ऐसा लगता है कि आपने सारे इनर वर्क कर लिए लेकिन उसके बाद भी आप अपनी जर्नी में स्टक हैं, कहीं ना कहीं किसी तरह से आप स्ट्रगल कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं, या आपके ट्विन से आपका हारमोनियस यूनियन भी नहीं हो पा रहा है, तो उसका एक कारण पितृदोष हो सकता है। इसका निवारण कीजिए और इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने विश्वास और कर्म का प्रयोग करें। विश्वास के द्वारा यानी कि मेडिटेशन या प्रेयर के द्वारा आप इसे हील कर सकते हैं और कर्म के द्वारा आप सिर्फ भलाई के काम करें। जैसा कि धर्मशास्त्र में लिखा है, टेन परसेंट आपको ईश्वर को पहली भेंट देनी होगी अपनी आय से। तो अगर आप अर्निंग करते हैं तो उसका दस परसेंट आप निकालिए और ऐसी उपजाऊ भूमि में बोइए जहाँ पर आप मदर अर्थ को सर्व करें, यानी कि गरीब ज़रूरतमंद लोग, ऐसे पशु पक्षी भूखे प्यासे जिनको सपोर्ट की, हेल्प की ज़रूरत है, वृद्धाश्रम, अनाथ आश्रम, किसी पशु पक्षी का ऐसी संस्था जहाँ पर उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, उनको संभाला जाता है, कुष्ठ रोगियों की कोई ऐसी संस्था जो लोग समाज से बहिष्कृत हैं। तो अगर आप अपना समय, अपनी आय में से एक हिस्सा इनको देते हैं तो इसके द्वारा आपको ब्लेसिंग मिलती है, क्योंकि यही वो सोल पर्पस है जिसके द्वारा आप अपने उद्देश्य से जुड़ते हैं, आप मदर अर्थ को सर्व करते हैं। जब भी आप कोई भले काम करते हैं निस्वार्थ भाव से तो आपको ब्लेसिंग मिलती है, फिर चाहे वो कोई पशु पक्षी हो या कोई मनुष्य। और ब्लेसिंग हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके द्वारा हमारे जीवन के रुके हुए काम बनते हैं, रास्ते खुलते हैं। तो इस प्रकार आप अपने जीवन में गुड कर्मास को बढ़ाइए, बैड कर्मास को क्लियर कीजिए, तो इसके द्वारा आपकी जर्नी सरल हो जाएगी और आप अपनी जर्नी को जल्द से जल्द पूरा कर लेंगे। यहाँ पर मैं एक विशेष बात बता दूँ कि इस Twinflame journey में हर धर्म के लोग पाए जाते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, और सभी की मान्यताएँ या रीति रिवाज अलग-अलग होते हैं। कुछ पुनर्जन्म को मानते हैं, कुछ पुनरुत्थान को मानते हैं, जिस प्रकार ईसाइयत में पुनरुत्थान को मानते हैं। कुछ लोग पितृदोष को मानते नहीं और उसकी हीलिंग करना ज़रूरी नहीं समझते। लेकिन अगर आप Twinflame journey में हैं, अगर आप में पितृदोष है तो उसे हील करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपकी जर्नी स्टक हो जाएगी। क्योंकि आप चाहे कोई भी रीति रिवाज करें, आपका विश्वास एक ही होता है और वो उस परम सत्ता तक पहुंच जाता है। तो यहाँ पर जो भी तरीके हैं वो प्राकृतिक हैं, कुदरती हैं। अगर आप किसी जीव जंतु, पेड़ पौधे या गरीब ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं तो इसके द्वारा आप मदर अर्थ को सर्व करते हैं। यही आपका पर्पस बनता है, यही वो भलाई का काम है जिसके द्वारा आपको ब्लेसिंग मिलती है। तो इसके द्वारा आपके कर्मा रिलीज होते हैं और इंसान के दुखों का कारण पास्ट लाइफ कर्मा ही होते हैं, तो उसे ही रिलीज करना है। इसलिए चाहे आप किसी भी धर्म के हो, अगर आपको अपना एंसेस्टर हीलिंग करना है तो इसी तरह अपने आय में से कुछ हिस्सा या अपना समय, अपना परिश्रम आप समाज के लोगों को दीजिए, बेजुबान पशु पक्षियों को, पेड़ पौधों को दीजिए। तो इसके द्वारा आप मदर अर्थ को सर्व भी करेंगे, इसके द्वारा आपका एंसेस्टर हीलिंग भी होगा। तो प्रियो, इस Twinflame journey को पूरा करने का पूरा एक प्रोसेस है जिसमें पितृदोष भी शामिल है और इसका निवारण बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे हील कर लेते हैं तो आपके जीवन में अबंडेंस ही अबंडेंस होगा और आपके ट्विन के साथ आपके रीयूनियन को कोई नहीं रोक सकता, फिर चाहे वो हारमोनियस यूनियन हो या परमानेंटली, लेकिन रीयूनियन होता ज़रूर है। तो प्रियो, आज जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं, होप सो आपको हेल्प करे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।